हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। तो गाइस आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि करेंक वाली मशीन से एक मिनट में कितना पीस निकलता है और एक घंटे में कितना प्रोडक्शन निकलता है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं कि एक घंटे में हम कितना प्रॉफिट कर सकते हैं और एक घंटे में हमारा कितना किलो माल कर सकता है और उस माल में कितना इन्वेस्टमेंट करते हैं और उस माल से हम कितना कमाते हैं। तो चलिए दोस्तों हम जानते हैं। तो दोस्तों देखिए, इस समय हम छः इंच का डाई कस दिए हैं। अब हम जा रहे हैं प्लेट का पेपर चेंज करने के लिए, क्योंकि जब भी दोस्तों डाई हम चेंज करते हैं तो पेपर हमेशा छोटा करना पड़ता है। तो देखिए दोस्तों इस समय हम छः इंच का लगा रहे हैं और हम चलते हैं कसने के लिए। तो ये देखिए दोस्तों भैया पेपर का साइज छोटा कर रहे हैं। दोस्तों ये है चैन वाला, तो इससे पेपर छोटा या बड़ा किया जाता है। दोस्तों इस समय हमारा छः इंच का काटना है तो हम यहाँ पे कस देंगे। कसने के बाद दोस्तों हम मशीन चालू करेंगे। देखिए दोस्तों मशीन चालू करना बहुत ही ईजी है। तो फिलहाल अभी तो हम कस रहे हैं, कसने के बाद हम मशीन चालू करते हैं। तो देखिए दोस्तों अगर आप लोग के भी पेपर छोटा या बड़ा करना हो तो वहीं से कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों इस समय हमारा चालू हो चुका है। अब हम देखते हैं कि एक मिनट में कितना पीस निकलता है। फिर हम आपको दिखाएंगे कैलकुलेशन करके कि जब हम एक मिनट में इतना पीस निकल सकता है तो हमारा एक घंटे में कितना पीस निकलेगा। देखिए दोस्तों इस समय हम गोल्डन का भी निकाल रखे हैं। गोल्डन का है हमारा चार इंच का और हमारा छः इंच का कटोरा, जो कितना सुंदर सा आपको दिख रहा है। वाकई में दोस्तों ये आपको कटोरी कैसा लगता है आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये कलर कलर कैसा लगा है। देखिए दोस्तों हमें तो बहुत पसंद आ रहा है इसका कटोरी कलर। तो आइए अब हम देखते हैं प्रूफ के साथ कि हम एक मिनट में कितना पीस निकाल सकते हैं। देखिए दोस्तों हम आपको एक बात बता दें, जब भी आप मशीन में हिट दे आप उसको ज़रूर चेक करते हैं कि मशीन में करंट तो नहीं आ रहा है। फ़िलहाल देखिए दोस्तों कितना मस्त आ रहा है कटोरी, जो कि हमारा छः इंच का है। देख सकते हैं दोस्तों कितना मस्त निकल रहा है, कितना सुंदर सा है। दोस्तों यदि आप लोग पेपर प्लेट बिजनेस करते हैं तो आज का ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत खास है। इसलिए दोस्तों वीडियो को बिल्कुल स्किप करते हुए वीडियो को लास्ट तक बने रहे और देखते रहे। और हाँ दोस्तों जब भी आप मशीन में देखें तो आप टेस्टर से चेक कीजिए कि मशीन में लाइन तो नहीं आ रहा है, क्योंकि बिजली का चीन होता है कभी कदार अर्थ भी पकड़ लेता है, तो अगर नंगे पाँव रहिएगा तो आपको करंट मार सकता है। इसलिए जब भी आप मशीन चालू करें तो पैरों में चप्पल पहन के ही रखें, जिससे आपको करंट ना लगे और दोस्तों आपको सेफ्टी भी रहेगी। तो देखिए दोस्तों इस समय हम देखने वाले हैं, आइए देखते हैं। देखिए दोस्तों अभी कुछ समय हुआ है और इतना सारा माल हमारा स्टॉक हो गया है। तो देखिए अब हम चेक करेंगे कि हम कितना एक मिनट में पीस निकाल सकते हैं। तो देखिए अभी आपको हम प्रूफ के साथ दिखाएंगे।
तो अभी हम माल स्टॉक कर दिए, अभी हम साफ़ कर दिए हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारा ये मोबाइल में टाइमर चालू कर दिए हैं। अब हम देखते हैं कि एक मिनट में हमारा कितना पीस निकलता है। तो देखिए दोस्तों, अभी आप देख सकते हैं सबूत के साथ। देखिए हम टाइमर चालू कर दिए हैं और हमारा पीस निकल गया है। तो देखिए दो पीस निकल चुका है अभी फ़िलहाल में। तो आप देख सकते हैं कि एक मिनट में कितना पीस निकलता है। हमारा दस सेकंड हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक में ज़रूर बने रहें। और हाँ दोस्तों, यदि आप लोग को पेपर प्लेट मशीन की किसी भी जानकारी चाहिए तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं कि आपको किस मशीन में क्या प्रॉब्लम आ रही है। हम आपको सोल्यूशन देंगे, हम आपको उस पर वीडियो बना के भेज देंगे। आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस समय हमारा पैंतीस सेकेंड हो चुका है। अभी हम देखेंगे कि हमारा एक मिनट में कितना पीस निकलता है। आपको हम आज प्रूफ के साथ दिखाएंगे, तब आपको कैलकुलेशन करके भी दिखाएंगे कि हमारा एक घंटा में कितना प्रोडक्शन निकलता है और एक घंटे में हमारा कितना प्रॉफिट होता है और कितना हमारा इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। तो देखिए दोस्तों, बस टाइमर हमारा ख़त्म होने वाला है। अब आपको दिखाएंगे कितना पीस निकला है। तो देखिए दोस्तों, हमारा एक मिनट हो चुका है। अब हम पीस गिनती करेंगे और आप भी देखिए कितना पीस हमारा निकलता है। तो देखिए, आइए आपको हम सबूत के साथ दिखाते हैं। अभी भैया गिनती करते हैं। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। तो तेईस पीस निकला दोस्तों, यानी कि एक मिनट में तेईस पीस निकलता है। तो आइए हम आपको कैलकुलेशन करके दिखाते हैं कि जब हमारा एक मिनट का तेईस पीस निकलता है तो हमारा एक घंटे में कितना पीस निकलता है। तो आइए दोस्तों, हम आपको कैलकुलेशन करके दिखाते हैं कि एक मिनट में बाईस पीस निकलता है तो हमारा एक घंटे का कितना एवरेज हो गया है। तो गाइस, आप लोगों ने देखा कि एक मिनट में हमारा तेईस पीस निकला है, तो हम गुना देंगे साठ से, यानी हमारा एक घंटे का एवरेज तेरह सौ अस्सी पीस निकल गया है। तो दोस्तों, यानी हमारा तेरह सौ अस्सी पीस निकल गया है, तो हमारा कितना माल कट गया, आइए हम हिसाब लगाते हैं। दोस्तों, हमारा एक के जी माल में चार सौ पीस निकलता है। तो देखिए, हम एक किलो माल में चार सौ पीस निकला है। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं, यानी हमारा तीन सौ पैंतालीस ग्राम का हमारा रोल कटा है, साढ़े तीन किलो हमारा रोल कटा है। तो चार सौ किलो एक किलो माल निकलता है, यानी हमारा तीन सौ पैंतालीस ग्राम रोल कटा है तो तीन सौ अस्सी रुपये का हुआ है, तीन सौ अस्सी पीस निकला है। तो दोस्तों हमारा तीन सौ पैंतालीस ग्राम रोल कितने का होता है ये देखते हैं। इस समय हमारा पचास तिरपन रुपये के जी चल रहा है, तो हमारा एक सौ बिरासी रुपये का रोल हो गया है, एक सौ बिरासी रुपये पचासी पैसा। दोस्तों आप ध्यान रखिएगा, इसी तरह आपको भी कैलकुलेशन करना है। तो दोस्तों इसमें हमारा प्रॉफिट देंगे पैंतालीस परसेंट, जो कि हमारा रिटेल में होता है, तो हमारा अंठानवे रुपये के जी हो गया है। तो हमारा एक घंटे में तीन सौ अड़तीस रुपये का प्रॉफिट होता है जब हम रिटेल में बेचेंगे तो। तो दोस्तों हम इसमें देखते हैं अब हमारा प्रॉफिट कितना होता है, आइए दिखाते हैं। तो दोस्तों इसमें से हम माइनस करेंगे एक सौ तिरपन रुपये, जो कि हमारा रोल का हो गया था, तो हमारा एक सौ पचासी रुपये एक पैसा बच गया है। तो हम इसमें अगर हम कोई लेबर रखते हैं, पाँच हज़ार रुपये सैलरी देखें तो मैं उसके घंटे का बीस रुपये होता है। तो देखिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं, एक सौ पचासी पॉइंट एक में से माइनस करेंगे हम बीस रुपये। यदि आप लोग अब हम देखेंगे बिजली बिल का हमारा कितना होता है, तो बिजली बिल अगर एक घंटे चलाते हैं मशीन तो आठ रुपये उठता है, आठ रुपये के यूनिट से। तो देखिए हमारा एक सौ सत्तावन रुपये एक पैसा बचता है हमारा एक घंटे पे। तो यानी दोस्तों डेढ़ सौ रुपये आपका बचा है। तो आठ घंटा आप मशीन चलाते हैं लेबर रखने के बावजूद, तो आठ घंटे में आपको कम से कम बारह सौ छप्पन रुपये का काम होता है, बारह सौ छप्पन रुपये आठ पैसा। तो देखिए दोस्तों यदि आप रिटेल में बेचते हैं तो आपको आठ घंटे मशीन चलती है पेपर प्लेट का, तो आप इतना इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपका ये प्रॉफिट प्रॉफिट हुआ है। तो यानी दोस्तों आप एक मशीन से बारह सौ छप्पन रुपये कमा सकते हैं, यानी महीने के महीने के सैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। तो देखा दोस्तों कितना इजी था। तो दोस्तों अब आपको कंफर्म हो गया है ना कि आप एक मशीन से कितना कमा सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप लोग पेपर प्लेट बिजनेस करते हैं, यदि आप लोग को मशीन की बेसिक जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, या फिर अगर आप लोग के पेपर प्लेट मशीन में किसी भी तरह का प्रॉब्लम आता है तो हम आपकी हेल्प कर देंगे। तो, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ दोस्तों अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर करें। मिलते हैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में।